Hello everyone, welcome to my channel. Friends, आज के इस वीडियो में आपको मैं बताने वाली हूँ बहुत ही एक स्पेशल रेमेडी, जिस रेमेडी को आप अपना करके आप अपने चेहरे की झाइयाँ, कितनी भी पुरानी झाइयाँ, जिद्दी से जिद्दी झाइयाँ जो आप बहुत सारी चीज़ें अप्लाई करने के बाद भी और नहीं जा रहे हैं, उन झाइयों को आज जो रेमेडी मैं बता रही हूँ उस रेमेडी से आप अपनी झाइयों को हंड्रेड परसेंट दूर कर सकते हैं दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, ये रेमेडी बहुत ही कमाल की है और ये इस रेमेडी को मैंने खुद ही आजमाया है अपने चेहरे पे। और मेरा चेहरा आप देख सकते हैं, पहले मेरे चेहरे पे झाइयाँ थी, मैंने आपको दिखाया भी था और मैंने इवन डॉक्टर्स को भी दिखाया था और उनकी जो कॉस्ट होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, मैंने आप सभी को भी बताया था। लेकिन बाद में मैंने सोचा क्यों ना कुछ होम रेमेडी अपनाया जाए जिससे कि हमारी जो झाइयाँ हैं वो ज़्यादा पैसा लगे बगैर ही ठीक हो जाए। तो देख रहे हैं आप मेरी झाइयों को, आप देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा ख़त्म हो गई हैं मेरी झाइयाँ, जबकि मेरे दोनों चिक पे झाइयाँ हो गई थी। आप देख सकते हैं मेरे जो झाइयाँ हैं वो कैसे पूरी तरह से ख़त्म हो चुकी हैं पूरा। ये देखिए कितना इसका बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है इस रेमेडी का दोस्तों। और मैं हर चीज़ पहले अपने ऊपर अप्लाई करती हूँ, उसके बाद ही मैं आप सभी को रेमेडी बताती हूँ। तो ये रेमेडी आप सभी बहनों के लिए जिसको झाइयाँ हैं और जिनको इस तरह की प्रॉब्लम्स आती है, पिंपल्स के दाग धब्बे और ये सारी चीज़ें चेहरे पे हो जाती हैं, उन सब के लिए ये रेमेडी काम करेगी। मतलब चेहरे की जो आपके किसी भी तरह के मार्क्स हो जाते हैं, उन मार्क्स को हटाने का ये रेमेडी जो है आज काम करने वाली है और हंड्रेड परसेंट आपके फेस के लिए इफेक्टिव होने वाली है। दूसरी चीज़ ये है कि ये नेचुरल है भाई, तो नेचुरल इस्तेमाल करो, इससे कोई आपके चेहरे पे साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा। और कोई आपको ऐसा लगता है कि इसका इफ़ेक्ट नहीं है आपके चेहरे पे, तो कुछ दिन अप्लाई करके और आपको खुद ही समझ में आ जाएगा इफ़ेक्ट हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो आप उसे छोड़ भी सकते हो। तो ऐसा कंपलसरी नहीं है कि आप इसका इस्तेमाल करते रहो, लेकिन मुझे तो फ़ायदा नज़र आया, इसलिए मैंने सोचा कि क्यों नहीं आप सभी से भी शेयर करूं। तो चलिए मैं आप सभी को बताती हूँ, लेकिन उससे पहले अगर मेरे चैनल पर नए हैं, फर्स्ट टाइम आए हैं, तो आपने बहुत देर कर दी है, क्योंकि मैं यहाँ पे बहुत अच्छी अच्छी रेमेडी आप सभी को बताती हूँ। जल्दी से सब्सक्राइब कर लो मेरे चैनल को, फर्स्ट टाइम देख रहे हो मेरे चैनल को तो, और इस वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में। तो चलो सिखाती हूँ इस रेमेडी को कैसे बनाना है और अपने चेहरे पे कैसे इस्तेमाल करना है। सो फ्रेंड, इस रेमेडी को बनाने के लिए हमें लेना है सबसे पहले एक छोटी सी कटोरी, और कटोरी आपको लेनी है कांच की, या तो आप स्टील की भी ले सकते हैं, और कांच की ले तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, क्योंकि कांच की जो कटोरी होती है उसमें किसी तरह का रिएक्शन नहीं होता है और स्टील में भी रिएक्शन नहीं होता है, तो आप दोनों में ले सकते हैं। कांच है तो बेस्ट है, प्लास्टिक के बिल्कुल मत इस्तेमाल करना। तो इसके बाद जो हमें दूसरी चीज़ चाहिए, दूसरी चीज़ है, ये पहली चीज़ है क्योंकि ये बाउल है तो बाउल खाली है, पहली चीज़ तो हुई नहीं। तो जो पहला इंग्रेडिएंट है हमारा जो हम इस्तेमाल करने वाले हैं वो है ये जो है एप्पल साइडर विनेगर, वो भी बिल्कुल अनफिल्टर्ड। तो इस एप्पल साइडर विनेगर को हम ओपन कर लेते हैं।
और इसको डालेंगे इस बाउल में। ये देखिए, हमने लिया है दो चम्मच के करीब। ये दो चम्मच आपका एक हफ्ते से भी ज़्यादा चलेगा। तो ये एप्पल साइडर विनेगर जो है दो हफ्ते से ज़्यादा चलने वाला है, दो चम्मच। तो आप बहुत ज़्यादा मात्रा में बना के ना रखें, एक चम्मच लें या तो दो चम्मच एप्पल साइडर विनेगर ले सकते हैं। और इसमें जो हम ऐड करने वाले हैं अगली चीज़ वो है ये, तो ये है दोस्तों लेमन। तो हमें डालना है इसमें लेमन। दोस्तों ये कॉम्बिनेशन इतना कमाल का कॉम्बिनेशन है कि किसी भी तरह की झाइयाँ, जो बहुत पुरानी झाइयाँ हैं, उनको भी ख़त्म कर देगा। किसी भी तरह के आपके चेहरे पे अगर मार्क्स पड़े हुए हैं, पिंपल्स के दाग धब्बे पड़े हुए हैं, तो उनको भी पूरी तरह से ख़त्म कर देगा। लेकिन ज़रूरत है सिर्फ और सिर्फ आपको पेशेंस रखने की, क्योंकि थोड़ा पेशेंस आयुर्वेदिक चीज़ों में रखना पड़ता है। इसको कई दिनों तक ट्राई करना पड़ता है, धीरे धीरे इफेक्ट आपके चेहरे पे जो है वो साफ दिखाई देता है, आपकी स्किन भी काफ़ी फेयर हो जाती है। तो ये हमने डाल लिया इसमें लेमन, इसको हम मिक्स करेंगे। इसमें अभी एक चीज़ और बाकी है, वो भी इस्तेमाल करेंगे। तो वो है दोस्तों ये, ये है गुलाब जल। जी हाँ दोस्तों, इसमें गुलाब जल हम आधा चम्मच डालेंगे। तो मैं अपने अंदाजे से आधे चम्मच के करीब जो है इसमें देखिए इसमें इस्तेमाल कर रही हूँ। ये हमारा इतना बन करके देखिए रेडी हो गया है, ये इतना। और ये हमारा करीब करीब दो हफ्ते जाने वाला है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं होता है, थोड़े से में ही आपके फेस पे अच्छी तरीके से लग जाता है। तो इसको अब हम मिक्स करेंगे स्पून की हेल्प से। अच्छी तरह से इसको मिक्स कर दें, जैसे कि मैंने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। ये देख सकते हैं आप, ये देखिए, ये रेमेडी आप करके, ये रेमेडी आपकी बन करके तैयार हो गई है, जो एक बहुत ही कमाल की मैजिकल रेमेडी है आपके चेहरे के लिए। मैं गारंटी देती हूँ दोस्तों, आप इसको इस्तेमाल करना और मुझे पंद्रह दिनों के बाद मिलना और मुझे बताना कमेंट में करके कि आपकी जो झाइयाँ हैं या फिर जो मार्क्स हैं वो कम हुए हैं या नहीं। मेरे तो कम होते हैं भैया, अगर आपको भी कम करना है अपना झाइयाँ, अपने मार्क्स, दाग धब्बे, तो इसको लगाओ जल्दी फटाफट से, अभी से शुरू कर दो लगाना। इसको आपको लगाना कैसे है वो मैं आपको बता दूं, क्योंकि वो जानना तो बहुत ज़रूरी है। अगर सही तरीके से नहीं लगाए तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है। तो इसको अप्लाई कैसे करना है आपको, देखिए मैं आपको दिखा भी दे रही हूँ कि कैसे अप्लाई करना है। आप देख सकते हैं इस वीडियो में कि मैंने कैसे अप्लाई किया हुआ है। आप इसको कॉटन से या फिर हाथ से ही लगा सकते हैं। आप अपने पूरे फेस पे लगाइए, ऐसा कुछ नहीं है कि आपको सिर्फ और सिर्फ जहाँ झाइयाँ हैं या जहाँ मार्क्स है सिर्फ वहीं लगाने हैं।
आप पूरे फेस पे लगाइए, क्योंकि इससे आपका पूरा फेस की स्किन जो है वो बहुत अच्छे से इम्प्रूव करती है। तो आप इसको पूरे फेस पे अच्छी तरीके से लगा लीजिए और फेस हमेशा क्लीन रखिए। जब भी आप इस तरह की कोई भी आयुर्वेदिक चीज़ें अपने फेस पे इस्तेमाल करिए तो किसी भी तरह की लिपस्टिक, किसी भी तरह का पाउडर, किसी भी तरह का क्रीम कोई भी चेहरे पे इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। बिल्कुल आपका फेस क्लीन होना चाहिए, तब आप इसको इस्तेमाल करिए सुबह के वक्त में और रात के वक्त में, दो टाइम इसका इस्तेमाल करिए। आप देखेंगे आपके चेहरे में कितना फ़र्क नज़र आ रहा है। दूसरी चीज़ आपको मैं बता दूं कि अगर किसी के चेहरे पे, जिनका ड्राई स्किन है, उनके चेहरे पे ड्राइनेस हो जाती है बहुत ज़्यादा इसको लगाने की वजह से, तो आप लोग इसमें डाल सकते हैं विटामिन ई की कैप्सूल, और नहीं तो आप क्या करें कि रात को सोने के वक्त इसको जब अप्लाई कर लें, उसके पाँच से दस मिनट के बाद जब ये आपके चेहरे में अच्छी तरह से ऑब्जॉर्ब हो जाए, सूख जाए, देन आप क्या करें कि बोरो प्लस या फिर कोई भी ऐसी थिक क्रीम जो आपके चेहरे पे सूट करती हो, आपके चेहरे पे पिंपल्स या दाने नहीं लाती हो, जो आप हमेशा अपने फेस पे लगाते हो, उस क्रीम को रात को आप सोने के वक्त लगा सकते हैं। लेकिन हमेशा ध्यान रखें कि इसको लगाने के 10 मिनट बाद ही इसका इस्तेमाल करें। तो बस आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। नेक्स्ट टाइम न्यू वीडियो में फिर आप सभी से मिलूंगी। टिल देन गाइस, वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, इसे शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में। नेक्स्ट टाइम नई रेमेडी के साथ फिर आप सभी से मिलती हूँ। Till then bye bye.